सो, नमस्कार दोस्तों, ये रहा हमारे पास vivo y21a mobile. तो दोस्तों इस video में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ vivo y21a mobile में back button को change kaise किया जाता है, यानी navigation keys को change kaise किया जाता है। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा, जब दोस्तों ये नया आप मोबाइल ख़रीदते हो तो दोस्तों इस मोबाइल में back button जो है लेफ्ट साइड मिलती है, तो काफ़ी दोस्तों अटपट लगता है चलाने में। तो इसको राइट साइड में कैसे किया जाएगा, यही आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोगों को करना क्या होगा, मोबाइल की दोस्तों जो सेटिंग आती है, मोबाइल की सेटिंग को आप लोगों को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन होने के बाद फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद सबसे नीचे दोस्तों आपको आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों देखिए सिस्टम का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस सिस्टम के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए पहले नंबर पे सिस्टम नेविगेशन का दोस्तों ऑप्शन आएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों हो सकता है आपके मोबाइल में यहाँ पर back button शो हो, तो हमारे मोबाइल में जब दोस्तों यहाँ पर देखिए सेटिंग का ऑप्शन बना है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, तब दोस्तों यहाँ पर back button शो हो जाती हैं। तो जैसा कि ये दोस्तों आप देख पा रहे हो back button लेफ्ट साइड है, तो इसको राइट साइड करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर दूसरे वाले पे टिक लगा दीजिए। देखिए दोस्तों back button जो है राइट साइड में हो चुकी है। तो इसी प्रकार से आप अपने हिसाब से back button को कस्टमाइज कर सकते हो। अगर video मेरा आपको पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करें।